दोस्तों मैं आज आप लोगों को एक अनुखा आदेती है परज़टन स्थली के बारे में बताने जा रहा हूँ जो सद आप लोग पहले कभी नहीं देखा होगा और ओर अनुखा परज़टन स्थली आमरीका का नेवाडा में पाई जाती है जिसका नाम है फ्लाइ गैजर मीगिन बेली के पास होते हैं और अपने आदितियों रंगों और प्राकितिक गुफाओं के लिए फ्लाइ गैजर की उत्पत्ति बिग्जानिक काम के दवरान हुई थी जब तापमान के नेमचन में चुटी हुई और एक जलमव प्रभा नेमन हुआ इस पक्रिया के फालस्रिप जलमव प्रभा से अल्जो और मीनारल जमने लगे जिससे ये आदितिया रंग और गुफाएं फ्राक्त कर गया गाइजर से निकलने वाला पानी उसाइफर सिट कता है और गयाटावारन को अग्रही बनाने वाली नगमा उत्पन करता है फ्राइगाइजर फाकितिक एक लोता हमें इस्तित है और सारे बड़्स आगे बार ही है ये निजी निजो संप्रदाई के स्वामी है और सारबरजिनिक देखने के लिए उपलत नहीं है लेकिन कुछ याद्ची और परजटको के परविश अनमोती दी जाती है योदि आप फ्राइगाइजर की यत्रा करना साहती है तो आपके पहले अनमोती प्रत करना होगी और जतासंदफ आपको संगठन डारा निधाईत समय पर जाना सहिए फ्राइगाइजर एक अधितिय गाइजर है जिससे तपमन्य समुद्जी नहल से पाने उठाता है ये गाइजर उच दवाब वाले जल के प्राभा के करन बनता है और धीरे धीरे बनाया गया है फ्राइजर के शिससताई में उच्चतम बरसाती जल के स्रोत जिन्म पानी के तपमन पच्तादी कोफोता है और गाइजर से निकलने वाला रंगें जल शामिल है ये जल उठाने बाले सुरत और इसकी अस्पास को फथरों के करण गाइजर के और दितियों और अकर्शक बनाता है फ्लाइजर का फास संबधित संपत्ति के भीतर है और सारवजनिक रुप से अनमोती नहीं है यदि आप फ्लाइजर के दौरा करना चाथ योजना बना रहा है तो आपको इस्तानिया प्रशाशनिक नियमों का फालन करना चाहिए और सुरेक्षा और पहुंस नियमों के बारे में जानकरी प्रफ करनी चाहिए फ्लाइजर एक अनुखा परजटन इस्तोल है जो नेवड़ा अमरिका में इस्तित है यह यह जैसे वेल रेंज फ्लाइजर रेंज के ग्राउंड्स पर इस्तित है जो ब्लेक राग डेजर्ट के पास होता है इसके एक अनुखा फ्लाइजर की खर्षियत है कि यह नेवड़ा में एक बिद्धित्य कमपाइनी दारा 1964 में बनाये गई वेल भेलो के दाड़ा निकाले जाने वाले गरम पाने से निकलते बाले मिट्टी स्रामुगरी और गरम जल के कारण गहरे रंगों में दाला हुआ हुई है यह रंग भी रंगी सुच्चिप और पत्थरों के बारिश की तरह देखता है और इसे अधिकरिक रूप से फ्लाइगेजर के नाम से जाना जाता है यह प्राकितिक रूप से बना है और मीजी सम भूता में है लेकिन कुछ सामय के लिए यह परज़तिन के लिए खूला रहता है परज़तिक इसे दूर से ही देख सकते हैं और इसे नजदिक से नहीं जा सकते हैं यह अनुखा प्राकितिक रस्तना देखने के लिए परजटू को आकर्शित करता है